Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो लास्ट वीडियो हम लोगों ने किया था शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, जिसमें हमने हर एक क्वेश्चन जो है वो उसे थोड़ा सा डिटेल में समझने की कोशिश की थी और आप लोगों ने आंसर जो है वो सभी ने सही दिए थे। तो चलिए आज हम करने वाले हैं NCF 2005 राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005, ठीक है, 2005। तो इससे संबंधित क्वेश्चन जो है वो मैं आपसे पूछूँगी, आप लोगों को सही आंसर देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आप लोग कितने अच्छे तैयारी करके आते हैं। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के सिद्धांत कौन सा नहीं है? तो कौन सा सिद्धांत नहीं है? राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के पाँच सिद्धांत जो हैं वह बताए गए हैं, जिसमें से यहाँ पर कौन सा सिद्धांत जो है वह नहीं है? रटंत पद्धति से युक्त बालकों का चहुमुखी विकास, लचीला पाठ्यक्रम और रटंत पद्धति से मुक्त। तो इनमें से कौन सा NCF 2005 का सिद्धांत नहीं है? तो देखिए यहाँ पर जो सही आंसर क्या होगा कि सिद्धांत क्या कहता है कि रटंत पद्धति से मुक्त होना चाहिए बालकों की शिक्षण प्रक्रिया। पाठ्यक्रम जो है वो कैसा होना चाहिए? लचीला होना चाहिए, ठीक है, जहां पर क्लास में जो एक्टिविटी होती है वो और क्लास के जो बाहर एक्टिविटी होती है सभी को जोड़ना चाहिए उस पाठ्यक्रम में। बालकों का चहुमुखी विकास जो है इस पर आधारित जो है वो पाठ्यचर्या होनी चाहिए। लेकिन जो ए ऑप्शन है वो क्या है, गलत है कि रटंत पद्धति से युक्त, रटंत पद्धति से तो मुक्त होनी चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 की कार्यशाला आयोजित की गई, कहाँ की गई? SCERT Jaipur, NHRD Delhi, NCERT New Delhi या SCERT उदयपुर। तो कहाँ की गई राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 की कार्यशाला? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा NCERT नई दिल्ली। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, NCERT जोर देती है, किस पर जोर देती है? बाल केंद्रित शिक्षा पर, अध्यापक केंद्रित शिक्षा पर, समाज आधारित शिक्षा पर या व्यक्ति आधारित शिक्षा पर।
तो इसका सही आंसर क्या होगा, फटाफट से इसका आंसर बताओ। तो यहाँ पर जो आंसर सही रहेगा वो रहेगा एनसीईआरटी जो है वो बाल केंद्रित शिक्षा पर बल देती है, ठीक है, करके सीखने पर बल देती है, बाल केंद्रित शिक्षा पर बल देती है, और यह कैसी है, परीक्षण करने सीखने वाली विधि है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के अनुसार पाठ्यक्रम निर्माण का सबसे उपयुक्त सिद्धांत है बाल केंद्रीयता का सिद्धांत, लचीला पाठ्यक्रम, क्रियाशीलता का सिद्धांत या उपयुक्त सभी। तो इसका क्वेश्चन जो है वो हमने अभी किया था, ऑप्शन जो है वो बदल गए हैं। अब देखिए तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा कि इसके जो उपयुक्त सिद्धांत ये सभी हैं, बाल केंद्रीयता का सिद्धांत, लचीला पाठ्यक्रम, क्रियाशीलता का सिद्धांत, ठीक है। तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के पाँच सिद्धांत हैं, जिसमें से क्या है कि सबसे पहले तो बालकों की परीक्षा प्रणालियों को लचीलेपन से युक्त करना, बालकों को बाहरी जीवन से जोड़ना, रटंत प्रणाली जो है उससे मुक्त होनी चाहिए शिक्षण प्रक्रिया, बालकों का चहुमुखी विकास होना चाहिए, ठीक है। तो ये सभी क्या है, पाँच सिद्धांत हैं राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के अनुसार अध्यापक की भूमिका है शैक्षिक लक्ष्यों की प्राप्ति, शिक्षण प्रक्रिया को प्रभावी बनाना, प्रभावी मूल्यांकन या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर अध्यापक की भूमिका जो है वह क्या है? तो आप लोगों ने आंसर लगा लिया होगा। चलिए इसका आंसर देखते हैं कि ये सभी जो हैं वह अध्यापक के काम है, अध्यापक की भूमिका रहती है इसमें, वह शैक्षिक लक्ष्यों की प्राप्ति, शिक्षण प्रक्रिया जो है उसको कितना अधिक इफेक्टिव बनाना है, ठीक है, और लास्ट में जो मूल्यांकन करना है वह भी प्रभावी होना चाहिए। तो यहाँ पर अध्यापक की भूमिका होती है। शिक्षण करते समय अध्यापक को ध्यान नहीं रखना चाहिए छात्र केंद्रित शिक्षण का, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का, जातिगत भेदभाव का या बालकों के सीखने की गति का। तो यहाँ पर एक शिक्षक जो है वो शिक्षण करते समय किन बातों का ध्यान नहीं रखेगा? तो अभी हमने बात की थी कि छात्र केंद्रित शिक्षण, इसका ध्यान तो एक शिक्षक रखता है, व्यक्तिगत विभिन्नताओं इसका ध्यान भी रखता है, क्योंकि हर व्यक्ति, हर बालक जो है वह भिन्न है। बालकों के सीखने की गति का भी ध्यान रखता है, लेकिन जातिगत भेदभाव का ध्यान उसे नहीं रखना चाहिए। तो सभी आंसर आप लोगों के सही हैं। रैल्फ टॉयलर ने मूल्यांकन को बताया है, क्या बताया है? शैक्षिक उद्देश्य निर्धारण की प्रक्रिया, शिक्षण प्रक्रिया, शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति की सीमा निर्धारण प्रक्रिया या इनमें से कोई नहीं। तो टॉयलर ने मूल्यांकन को क्या बताया है?
तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा कि टॉयलर ने मूल्यांकन को बताया है कि शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति की सीमा निर्धारण प्रक्रिया है मूल्यांकन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, किसी वस्तु या प्रक्रिया का मूल्य निश्चित करना मूल्यांकन है, तो यह कथन किसका है? क्रॉनबैक का, टार्गरसन तथा एडम्स का, रैल्फ टायलर का या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से सही उत्तर क्या होगा? जिसको डेफिनेशन याद है उसको तो एक या दो सेकंड में ही वो लगा भी लिया होगा कि किसने कहा है कि किसी वस्तु या प्रक्रिया का मूल्य निश्चित करना ही मूल्यांकन है। तो देखिए इसका सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर बी, टारगरसन तथा एडम्स। चलिए नेक्स्ट है नाइन क्वेश्चन, अध्यापक की सर्वाधिक उपयुक्त उपमा दी जा सकती है अभिभावक से, समाज सुधारक से, माली से या राष्ट्रनायक से। तो अध्यापक की जो सर्वाधिक उपमा है, सबसे उपयुक्त उपमा, तो वह हमें देखना है अभिभावक से, समाज सुधारक से, माली से या राष्ट्रनायक से। तो इन चार ऑप्शन में सही सही एकदम उपयुक्त आंसर कौन सा रहेगा? तो बिल्कुल देखिए यहाँ आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन सी है माली से। नेक्स्ट है टेन क्वेश्चन, सीखने का सर्वोत्तम तरीका है करना, पढ़ाना, सुनना या देखना। तो सीखने का सर्वोत्तम तरीका है करना, पढ़ाना, सुनना या देखना। तो एकदम सही आंसर है करना। जब तक हम किसी चीज को करके नहीं देख लेते तब तक वह हमें अच्छे से नहीं समझ में आती है, ठीक है। पढ़ाना, सुनना, देखना, इसके बजाय करना जो है वह सीखने का सर्वोत्तम तरीका है। NCF 2005 का दस्तावेज का प्रारंभ रविंद्रनाथ टैगोर के किस उदाहरण से है? देखो यहाँ पर है ना क्या लिखा है कि NCF 2005 का दस्तावेज का प्रारंभ रविंद्रनाथ टैगोर के किस उद्धरण से होता है, ये क्वेश्चन है, ठीक है। ऑप्शन है सभ्यता और प्रगति से, सभ्यता और संस्कृति से, प्रगति और संस्कृति से या इनमें से कोई नहीं।
तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा, फटाफट से लगाओ इसका आंसर। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पहले आ चुका है। तो यहाँ बिल्कुल आंसर जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर ए, सभ्यता और प्रगति। ठीक है, तो जो प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री रविंद्रनाथ टैगोर, इन्होंने, जो कि ये राष्ट्रीय गान के निर्माता भी रहे हैं, तो रविंद्रनाथ टैगोर का निबंध है सभ्यता और प्रगति, इसके उद्धरण से ही राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 इस दस्तावेज का प्रारंभ होता है। NCF 2005 का मुख्य सूत्र है शिक्षक की क्षमता अनुसार सीखना, जटिल प्रयासों से सीखना, बिना भार के सीखना या इनमें से कोई नहीं। NCF 2005 का मुख्य सूत्र है कौन सा है, फटाफट से बताओ इसका सही आंसर। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा मुख्य सूत्र है बिना भार के सीखना, लर्निंग विदाउट बर्डन। ठीक है, ये NCF 2005 का मुख्य सूत्र है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा हेतु प्रोफेसर यशपाल के नेतृत्व वाली राष्ट्रीय संचालन समिति द्वारा कितने राष्ट्रीय फोकस समूहों का गठन किया गया? ऑप्शन है 29, 19, 21 या 18। तो बिल्कुल सही आंसर यही है 21। ठीक है, NCF 2005 या राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा हेतु प्रोफेसर यशपाल के नेतृत्व वाली एक राष्ट्रीय संचालन समिति का गठन किया गया, जिसमें 21 राष्ट्रीय फोकस के समूहों को लिया गया। इसमें उच्च शिक्षा संस्थानों के प्रतिनिधि, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के सदस्य, गैर सरकारी संगठनों के प्रतिनिधि, विद्यालयों के जो अध्यापक हैं, इन सभी को इस में बुलाया गया था सदस्य के रूप में। भारत का भविष्य उसकी कक्षाओं में निर्मित हो रहा है, तो यह मत किस आयोग का है? <clears throat> मुदालियर आयोग का, सैंडलर आयोग का, राधाकृष्णन आयोग का या कोठारी शिक्षा आयोग का? तो किस किस आयोग का यह मत है कि भारत का भविष्य तो उसकी कक्षाओं में निर्मित हो रहा है? यह कथन किसका है?
तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा क्या रहेगा? कोठारी शिक्षा आयोग का कथन है कि भारत का भविष्य तो उसकी कक्षाओं में निर्मित हो रहा है। तो इन चौदह क्वेश्चन में से आप लोगों ने कितनों के आंसर सही दिए हैं आपको ये बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.